नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों, welcome to DIY J and K. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेआउट यानी कि डिज़ाइन के बारे में। जब आप नया कार वॉशिंग सेंटर लगाएं तो किस तरीके से डिज़ाइनिंग करें, जो आपकी स्पेस है आपके पास अवेलेबल, उसमें कौन सा पॉइंट जो है वो कहाँ पर रखें। जैसे वॉशिंग कहाँ पे करनी है, वैक्यूमिंग कहाँ पे करनी है, ड्राइंग कहाँ पे करनी है, डिलीवरी एरिया कौन सा होगा, ये सब चीज़ें जो हैं इनको लेआउट कहते हैं। और लेआउट एक बनाना प्रॉपर वाला इंपॉर्टेंट है अगर आप बड़े लेवल पे काम करना चाहते हैं। तो आज हम कार वॉशिंग लेआउट के बारे में बात कर रहे हैं और स्पेसिफिकली आज मैं बात करूंगा एक ऐसे लेआउट के बारे में जो कि हाई आउटपुट है, जो आउटपुट आपको काफ़ी ज़्यादा दे सकता है, at the same time space की रिक्वायरमेंट जिसमें बहुत ज़्यादा कम हो। तो नॉर्मली आपने बहुत सारे कार वॉशिंग सेंटर्स विज़िट किए होंगे और आपने वहाँ के डिज़ाइन यानी कि वहाँ का लेआउट जो है उसको स्टडी किया होगा। अगर आप अपना कार वॉशिंग सेंटर खोलना चाहते हैं, इसीलिए आप इस वीडियो पर हैं, तो जो आपने ऑलरेडी विज़िट किए होंगे car washing centres cum detailing centres, तो उनके लेआउट के हम बारे में अगर बात करें तो वो प्रीडोमिनेंटली मेजरली उसमें दो पार्ट्स होते हैं। एक होता है ड्राई एरिया और एक होता है वेट एरिया। ठीक है, ड्राई एरिया होता है जो सूखा एरिया होता है, वेट एरिया होता है जो गीला एरिया होता है। ड्राई एरिया में आपके वैक्यूमिंग होती है, ड्राइंग होती है और पॉलिशिंग होती है, और वेट एरिया में वॉशिंग होती है। ठीक है, तो इस तरह से डिवाइडेड होता है। दो चार बेस वॉशिंग बेस बनी होती हैं, एक दो तीन या चार वॉशिंग बेस बनी होती हैं, और एक दूसरा एरिया होता है जहाँ पे जो ड्राई एरिया होता है जहाँ पे ये सारे काम इकट्ठे हो रहे होते हैं। तो ये एक नॉर्मल सेटअप जो है आप ऑलरेडी विज़िट कर चुके होंगे या जहाँ पे आप गाड़ी धुलाते होंगे वो इसी टाइप का वॉशिंग सेंटर होगा।
तो यहाँ पर होता क्या है कि लिमिटेड कैपेसिटी होती है। सपोज़ अगर आपके पास तीन बेज हैं तो आप एट ए टाइम तीन गाड़ियाँ अगर अंदर ले लेते हो तो एक या डेढ़ घंटे में तीन गाड़ियाँ आप आराम से निपटा सकते हो। बट दोस्तों प्रॉब्लम तब आती है जब तीन गाड़ियों के ऊपर आपकी कैपेसिटी के ऊपर गाड़ी आने लग जाती है। सपोज़ आपके पास लाइन में चौथी, पाँचवीं, छठी गाड़ी और सातवीं गाड़ी भी आ गई तो उनको उनका नंबर आने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। हो सकता है किसी गाड़ी को दो ढाई घंटे भी वेट करना पड़ सके। और दोस्तों ये वेटिंग टाइम जो है सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों ये सारी प्रॉब्लम इसीलिए आती है क्योंकि यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन की कमी है। ये सेटअप जो है ऑर्गेनाइज नहीं है, सिस्टमेटिक नहीं है, और इसी वजह से क्या होगा कि आपका वेटिंग टाइम वॉशिंग सेंटर पे आ जाएगा। और वेटिंग टाइम एक ऐसी चीज़ है जिसको कस्टमर बहुत ज़्यादा हेट करते हैं। जब कस्टमर आपके वॉशिंग सेंटर पे नहीं आएंगे तो आपका आउटपुट भी लो हो जाएगा, आपके वॉशिंग सेंटर का पोटेंशियल भी लो हो जाएगा। जितना आप अर्न कर सकते थे अब आप उतना अर्न नहीं कर पा रहे हो।
जस्ट बिकॉज़ आपका वॉशिंग सेंटर ऑर्गेनाइज्ड सिस्टमेटिक तरीके से रन नहीं कर रहा है।
तो इस कन्वेंशनल सेटअप का नया ऑल्टरनेटिव मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा, जिसको मैंने नाम दिया है असेंबली लाइन सेटअप। तो असेंबली लाइन सेटअप जो है, अगर आप गूगल में भी सर्च मारेंगे तो असेंबली लाइन एक जहाँ जिन भी इंडस्ट्रीज़ में प्रोडक्शन होती है, हाई आउटपुट में, हाई वॉल्यूम्स में, जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ होती है, वहाँ पे ये असेंबली लाइन का कंसेप्ट यूज़ किया जाता है। इसमें क्या होता है, एक कन्वेयर बेल्ट होती है, कन्वेयर बेल्ट के ऊपर सपोज़ कार मैन्युफैक्चरिंग के अगर बारे में बात करें तो एक बेसिक फ्रेम जो है वो कन्वेयर बेल्ट के ऊपर एक पॉइंट पे रख दिया जाता है स्टार्टिंग में, ठीक है। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट स्टेशंस बने होते हैं, ठीक है। सपोज़ पाँच छः स्टेशंस बने हुए हैं। पहले स्टेशन का काम है फ्रेम में डोर्स इंस्टॉल करना, दूसरे स्टेशन का काम है पूरे के पूरे स्ट्रक्चर में जो ग्लासेस हैं वो इंस्टॉल करना, तीसरे पॉइंट का काम है इलेक्ट्रिकल लाइंस जो हैं पूरी की पूरी गाड़ी में वो इंस्टॉल करना, उसके बाद नेक्स्ट वालों का काम है सीट्स इंस्टॉल करना, उसके बाद नेक्स्ट वालों का काम है और कोई डिफरेंट काम है कारपेट्स वगैरह या लाइनर्स वगैरह वो इंस्टॉल करना। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट स्टेशंस बने होते हैं जिनका काम फिक्स्ड होता है और वो अपना काम ही पूरा दिन करते रहते हैं। जैसे एक गाड़ी का यहाँ से जब स्टार्ट हुई तो वो एक स्टेशन पे सपोज़ आधा घंटा रहेगी, तो आधे घंटे में इन्होंने अपना काम ख़त्म करना है। इनका अगर सपोज़ एक घंटा टाइम है तो एक घंटे में इन्होंने गाड़ी का काम ख़त्म करके गाड़ी को आगे पास ऑन कर देना है। तो इस तरह से गाड़ी जो है with in fixed time limit जो है वो बिल्कुल एंड तक पहुंच जाती है और कंप्लीट हो जाती है। इससे क्या होता है, प्रोडक्शन हमारी बढ़ जाती है, हम अपने पोटेंशियल को फुल्ली यूटिलाइज़ करते हैं। तो ये बड़ी इंडस्ट्रीज़ का कंसेप्ट है असेंबली लाइन सेटअप। तो इसको हम अपने कार वॉश में भी यूज़ कर सकते हैं इसी तरह से, ठीक है। सपोज़ अगर हमारा एक कार वॉश है, उसको हम इस तरह से डिज़ाइन करें कि अगर एक गाड़ी आ रही है हमारे पास, कार आई हमारे पास, ठीक है, तो पहला हमारा जो स्टेशन है वो सपोज़ वैक्यूमिंग का है, दूसरा स्टेशन हमारा वॉशिंग का है, तीसरा स्टेशन हमारा ड्राइंग का है, चौथा स्टेशन हमारा पॉलिशिंग का है, पांचवा स्टेशन हमारा डिलीवरी का है, ठीक है। तो इस तरह से हम अपने स्टेशन अगर बनाए हुए हैं तो गाड़ी हमारी यहाँ पे आएगी, वैक्यूमिंग में सपोज़ उसको पाँच मिनट लगते हैं, ठीक है, पाँच मिनट यहाँ पे लगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेशन पे आ गई वॉशिंग में, यहाँ पे पाँच मिनट लग गए, उसके बाद ड्राइंग में चली गई, यहाँ पे पाँच मिनट लग गए, उसके बाद पॉलिशिंग में पाँच दस में पाँच दस मिनट यहाँ पे भी रख रख लीजिए, तो ये टोटल हमारे बीस मिनट हो गए।
ठीक है, तो 20 मिनट में हम गाड़ी रेडी करके डिलीवरी एरिया में फिर हम पहुंचा सकते हैं।
और दोस्तों इस सेटअप की सबसे अच्छी बात यह है कि सपोज़ पहली गाड़ी हमारे पास वैक्यूमिंग में पहुंचती है, जो हमारा पहला स्टेशन है, वहाँ पे इसके पाँच मिनट लगते हैं या दस मिनट लगते हैं, जितने भी डिसाइडेड हैं, सपोज़ पाँच मिनट लगते हैं। पाँच मिनट वैक्यूमिंग करने के बाद कंप्लीट हो जाती है गाड़ी, उसके बाद वो नेक्स्ट स्टेशन यानी कि वॉशिंग पे चले जाती है। तो हमारा पहला स्टेशन जो है वो अब खाली हो गया, यानी कि वैक्यूमिंग वाला स्टेशन खाली हो गया। तो अब हम वैक्यूमिंग में दूसरी गाड़ी को एंटर करवा सकते हैं। तो दूसरी गाड़ी को सिर्फ पाँच मिनट वेट करना पड़ा और वो इन हो गई है। तो पहली गाड़ी जो अब सेकंड वाले स्टेशन पे थी वो भी अपना टाइम फिक्स, जैसे पाँच मिनट वो अपना टाइम वॉशिंग पे बिताएगी, उसके बाद वो नेक्स्ट ड्राइंग वाले स्टेशन में चले जाएगी। तब तक हमारी सेकंड वाली गाड़ी वैक्यूमिंग से फ्री होकर वॉशिंग में आ जाएगी। अगेन हम तीसरी गाड़ी वैक्यूमिंग पे ले लेंगे। तो पाँच पाँच मिनट के गैप पे हम यहाँ पे गाड़ियाँ लेते रहेंगे। और जब तक पहली गाड़ी जो सबसे हमने पहले ली थी जिसको 20 मिनट लगेंगे वॉश होने के लिए, जब तक वो कंप्लीट वॉश होगी तब तक सिस्टम के अंदर तीन और गाड़ियाँ आ चुकी होंगी।
पूरे दिन में आप अनलिमिटेड गाड़ियाँ जो है वो वॉश कर सकते हैं। एक के बाद एक गाड़ी यहाँ पे एंटर करती जाएगी और धुलती जाएगी और दूसरी साइड से निकलती जाएगी। और इस वाले सेटअप का फ़ायदा ये है कि स्पेशलाइजेशन, जो वैक्यूम कर रहे हैं लड़के वो वैक्यूमिंग में ही स्पेशलाइज्ड हो जाएंगे। उनको पता होगा कि गाड़ी में किस तरीके से वैक्यूम करना है, जो ट्रिकिंग प्लेसेस हैं वो कौन सी हैं, उनमें से कैसे जो है कूड़ा कचरा निकालना है, वो चाहे वैक्यूम से निकालना है चाहे ब्लोइंग से निकालना है, इनको पूरा नॉलेज होगा। वॉशिंग वालों को वॉशिंग का नॉलेज होगा, ड्राइंग वालों को ड्राइंग का नॉलेज होगा, पॉलिशिंग वालों को पॉलिशिंग का नॉलेज होगा। यहाँ पे आप क्लब भी कर सकते हो, जैसे ड्राइंग और पॉलिशिंग को आप मिला भी सकते हो, क्योंकि ये छोटे-छोटे ही काम हैं।
क्योंकि ये वर्कर्स पूरा दिन एक ही काम कर रहे हैं इसलिए बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो जाएंगे और इसीलिए काम भी जल्दी जल्दी कंप्लीट करेंगे।
तो अब इस सेटअप के एडवांटेजेस क्या हैं? तो ये वाला सेटअप जो है ये हाईली ऑर्गेनाइज्ड होता है, इसका आउटपुट भी काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड होता है। ऑर्गेनाइजेशन होने की वजह से इसका वेटिंग टाइम भी डिक्रीज़ हो जाता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। और इन ऑल इसका पोटेंशियल, इन सभी चीज़ों से इसका पोटेंशियल बढ़ जाता है और आप अर्निंग एट द मैक्स कर पाते हो। ठीक है, जितना आपका जो एरिया है उसका जितना पोटेंशियल है उसको फुल्ली यूटिलाइज़ कर पाते हो और मैक्सिमम रेवेन्यू जो है वो कमा पाते हो। तो ऐसा किस लिए पॉसिबल होता है? असेंबली लाइन सेटअप की वजह से। दोस्तों ये बहुत बढ़िया तरीका है और ये बड़ी-बड़ी कंपनीज़ द्वारा आजमाया हुआ और यूज़ किया हुआ तरीका है। तो चलिए अब बात करते हैं आपके सेटअप की। तो दोस्तों असेंबली लाइन सेटअप जो है इसके लिए आपको मिनिमम स्पेस की रिक्वायरमेंट जो है वो 1500 स्क्वायर फीट है।
1500 स्क्वायर फुट से अगर आपका एरिया जो है वो कम है, तब आप कन्वेंशनल वाला सेटअप लगाइए, देसी वाला सेटअप लगाइए। अगर 1500 स्क्वायर फुट या उससे ज़्यादा का एरिया है तब आप असेंबली लाइन सेटअप के बारे में सोच सकते हैं। 1500 स्क्वायर फुट का जो आपके पास लैंड का पीस है वो उसका शेप जो है वो भी मैटर करता है। तो उसका शेप जो है वो तीन तरीके का ही हो सकता है। इन तीनों तरीकों में से आपका जो पीस है लैंड का वो इन तीनों में से किसी ना किसी से रिजेंबल करता होगा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे जनरल एग्जांपल दूंगा, तीन सेटअप्स बताऊंगा, तीन तरीके के सेटअप्स बताऊंगा। इसमें आपके लैंड का एरिया जिसके साथ भी मैच करता है आपको वैसा सेटअप लगाना है, थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट्स करने के बाद। तो या तो आपका एरिया जो है वो फुल्ली स्क्वायर होगा, फुल्ली नहीं ऑलमोस्ट कहूँगा, ऑलमोस्ट अगर स्क्वायर होगा, यानी कि एक साइड अगर एक्स है, एक साइड अगर वाई है, दोनों के बीच में बहुत क्लोज रिजेम्बलेंस है, इक्वालिटी है। सपोज़ अगर ये 50 फुट है, ये 45 फुट है, तो इसको मैं स्क्वायर ही मानूंगा, ठीक है। तो अगर ये स्क्वायर है उसके लिए हम एक एग्जाम्पल देंगे, या फिर ये चौड़ाई में है उसके लिए भी हम एक एग्जाम्पल देंगे, ठीक है। ये रोड आ गई यहाँ पे, ये यहाँ पे रोड आ गई, या फिर ये लंबाई में है अगर, उसके लिए भी हम एक एग्जाम्पल देंगे। तो तीनों में से आ, किसी ना किसी टाइप का आपका एरिया होगा, या तो ये स्क्वायर होगा, या ये चौड़ाई में होगा, या ये लंबाई में होगा। ज़्यादातर केसेस में लंबाई वाला एरिया ही मिलेगा, क्योंकि हमारे india में स्पेस की बहुत कमी है, तो फेस हमेशा छोटा मिलता है और उसके पीछे जगह जो है काफ़ी ज़्यादा होती है। कुछ किस्मत वाले लोग होंगे जिनको स्क्वायर या फिर चौड़ाई वाला एरिया मिल जाए। सबसे प्रेफरेबल इसमें ये चौड़ाई वाला एरिया है, ये इसमें सबसे बढ़िया सेटअप जो है वो तैयार हो सकता है। स्क्वायर वाले में भी अच्छा सेटअप तैयार होता है, इसमें भी हम अच्छा सेटअप ही बताएंगे। बेसिकली इस सेटअप में प्रॉब्लम कहाँ आती है, detailing वाला रूम जो है उसका एंटर और एग्जिट पॉइंट बनाने में थोड़ी यहाँ पर दिक्कत आती है। अगर खाली वॉशिंग होता तो कोई दिक्कत नहीं है, लंबाई वाला एरिया भी चल जाएगा। तो यहाँ पे हम कार वॉशिंग एंड detailing बताएंगे, बट मैक्सिमम मेजर जो हमारा फोकस है वो कार वॉशिंग की तरफ है। तो ये तीन तरह के हम एग्जाम्पल्स देंगे।
लेकिन दोस्तों ये एग्जाम्पल्स, उनकी थ्री डी विजुअलाइजेशन और माइन्यूट डिटेल्स सभी आपको नेक्स्ट पार्ट में देखने को मिलेगी। ये पार्ट जो है काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया, इसको यहीं पर एंड कर रहे हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए। हम अपने चैनल पे काफ़ी ज़्यादा अनबॉक्सिंग्स करते रहते हैं car washing and detailing products के रिलेटेड, तो वो सब भी देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों अगर कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ जो भी इस रिलेटेड बिजनेस में। Thank you for coming to DIY J&K. Bye bye.